काफ़ी घबराहट होती है, क्योंकि मेरे साथ ये हुआ था तो मुझे काफ़ी ज़्यादा घबराहट हो गई थी। मुझे लगा कि इसको कैसे इंसर्ट करना है, मैं बहुत ज़्यादा डर गई थी कि आज के इस video में हम लोग डिस्कशन करेंगे कि ये योनि में रखने वाली जो टेबलेट्स होती हैं, जिसे हम लोग Vaginal Tablets बोलते हैं, उनका कैसे इस्तेमाल करना है, उनको किन सूरत में इस्तेमाल करना है, ऐसा क्या करें जिससे कि आपको इन्फेक्शन ना लगे। तो पूरी जानकारी आज इस video में देने वाली हूँ। video काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे channel twins my world care पे स्वागत है। तो जैसा मैंने आपको बताया कि ये जो Vaginal Tablets होती हैं उनका डिफरेंट डिफरेंट यूजेस होता है। पहला यूज़ होता है कि अगर आपको किसी तरह का इन्फेक्शन आपके प्राइवेट पार्ट में है, like UTI, urine tract infection अगर आपको लगता है, कुछ इन्फेक्शन आपके फंगल होते हैं, कुछ इन्फेक्शन आपके बैक्टीरियल होते हैं और कुछ ड्यू टू अदर रीज़न भी होते हैं। तो सारे रीज़न के अलग अलग आपके मेडिसिन्स होते हैं, जो कि Gynae जो आपकी डॉक्टर होती हैं वो आपको अलग अलग मेडिसिन प्रिस्क्राइब करती हैं। वहीं पर कुछ ऐसे मेडिसिन्स होते हैं जिसे हम लोग Vaginal Tablets बोलते हैं, जिनका ओरली नहीं बल्कि Vaginal यूज़ होता है। और जिन महिलाओं को अगर पहली बार इस शब्द से अगर पाला पड़ा है तो उनको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, काफ़ी घबराहट होती है। क्योंकि मेरे साथ ये हुआ था तो मुझे काफ़ी ज़्यादा घबराहट हो गई थी। मुझे लगा कि इसको कैसे इंसर्ट करना है, मैं बहुत ज़्यादा डर गई थी कि ऐसा भी मैंने कभी नहीं सुना था। तो इस तरह के केसेस अगर आपके साथ हैं तो आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि डॉक्टर अपने हिसाब से आपकी क्योर, जो आपकी बेटर क्योर होती हैं वो ही आपको प्रिस्क्राइब करती हैं। तो आपकी जो ज़रूरी जो Vaginal Tablets है उसको आपको कैसे इस्तेमाल करना है उसके बारे में भी सुन लीजिए। दूसरी सूरत ये होती है कि आपकी अगर Pregnancy चल रही है तो Pregnancy के दौरान भी कुछ ऐसे डिस्चार्जेस होते हैं या कहीं ना कहीं अगर आप उस समय भी इन्फेक्शन के शिकार होते हैं तो ऐसे केस में भी डॉक्टर आपको Vaginal Tablets इस्तेमाल करने के लिए बोलती हैं। थर्ड जो सूरत ये देखी जाती है कि अगर बच्चे को एक्सटर्नल सपोर्ट मिलना चाहिए, जो कि आपके प्रोजेस्ट्रॉन के इंजेक्शन या फिर प्रोजेस्ट्रॉन की जो Vaginal Tablets होती हैं उसको आपको इंसर्ट किया जाता है ताकि आपके शरीर में प्रोजेस्ट्रॉन की मात्रा अच्छी बनी रहे, आपके खुद के हार्मोन भी अच्छी बने रहे और साथ ही साथ आपको एक्सटर्नल सपोर्ट बच्चे को दी जाती है, क्योंकि कहीं ना कहीं आपकी जो अगर फर्स्ट ट्राइमेस्टर है तो ये चांसेस लेना उनको सही नहीं लगता है डॉक्टर्स को। वो चाहती हैं कि एक्सटर्नल सपोर्ट भी महिला को मिलती रहे ताकि बच्चे को सस्टेन करना पूरी नौ महीने के लिए इम्पॉर्टेंट होता है। तो डॉक्टर्स क्या करती हैं कि आपको प्रोजेस्ट्रॉन की Vaginal जो टेबलेट्स होती हैं वो भी आपको प्रिस्क्राइब करती हैं। अब इसको कैसे इस्तेमाल करना है तो देखिए, इस्तेमाल करने की विधि बिल्कुल सिंपल है। आपको बेड टाइम पे इन टेबलेट्स का इस्तेमाल करना होता है। जनरल केसेस में आपको डॉक्टर बेड टाइम पे ही इसको प्रिस्क्राइब करती हैं।
तो अच्छी तरह से आप अपने हैंड को वॉश कर लीजिए। चाहे अगर आप कोई भी काम कर रहे हो, आपको लगा होगा कि पाँच मिनट पहले ही मैंने धोया है, लेकिन आपको इसके एप्लीकेशन या फिर इंसर्शन के पहले ही आपको अच्छी तरह से हैंड को वॉश करना है, अच्छी तरह से इसे सैनिटाइज भी करना है। फिर एक बार आप इसे इंश्योर कर लीजिए कि आपके नेल्स अच्छी तरह से कटे हैं या फिर नहीं कटे हैं। उसके बाद आपको एक टैबलेट लेनी है जो कि Vaginal टैबलेट है, वो आपको ये गोलियां रहेंगी। तो आपको सिंपली आपके बाथरूम में जाके कमोड में आपको एक पैर ऊपर करके, या फिर अगर आपके पास कमोड नहीं है तो चेयर पे भी या फिर आप बेड पे भी आप इस चीज़ को परफॉर्म कर सकते हैं और अपने दोनों पैरों को फैला के अच्छी तरह से आप इसके जो टैबलेट है उसको इंसर्ट कर सकते हैं। अब इंसर्ट करने की विधि दो तरीके से होती है। उसमें एप्लीकेटर दिया होता है जो कि इतना बड़ा, यानी कि मे बी शायद तीन से चार इंच का एक एप्लीकेटर होता है, जिसमें आपको ऊपर की तरफ आपको गोली को रख देना होता है और उस एप्लीकेटर के सहायता से अपने प्राइवेट पार्ट के थ्रू इसे इंसर्ट करना है। थोड़ा डीप इंसर्ट होता है जो कि ज़रूरी होता है, तो वो आपको करना है और ये आप आराम से इसे कर सकते हैं। कई बार महिलाएं एप्लीकेटर का इस्तेमाल नहीं करना चाहती हैं, उनको लगता है कि एक्सटर्नल कोई भी चीज़ का उपयोग नहीं करें, तो ऐसे केस में आप अपने फिंगर को अच्छी तरह से वॉश करने के बाद ही आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आप अपने फिंगर का इस्तेमाल करिए, जो भी आपकी लंबी वाली उंगली है उससे आप इसको इंसर्ट कर सकते हैं। लेकिन कई बार ये भी चांसेस देखने के लिए आते हैं कि भले ये पैकेट न्यू होता है, आपको पूरी तरह से आप इसे मतलब वहाँ पैकेट से निकालते हैं, लेकिन फिर भी अगर आप इसे स्टरलाइज कर ले, एप्लीकेटर को अच्छी तरह से धो ले, स्टीम कर लें, उसके बाद इसका इस्तेमाल कर लें, तो एक्सटर्नल जितने भी इन्फेक्शन होने की शिकायत जो एक्सटर्नली होने वाली थी उसके भी प्रोबेबिलिटी आपको कम मिलती है। हालांकि इसकी ज़्यादा नौबत नहीं आती है, स्टीम करने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन अच्छी तरह से अगर आप इसे वॉश कर लेते हैं वो भी मोर देन एनफ होता है, क्योंकि पैकेजिंग के बाद भी अगर आपको अच्छी तरह से इसे वॉश कर लेते हैं तो अदर कोई भी इन्फेक्शन लगने के चांसेस आपको नहीं होते हैं। तो Vaginal टैबलेट से आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना है, बिल्कुल सेफ़ होता है। और जो भी डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया है, जितनी भी टैबलेट्स में भी चार या फिर पाँच, जो भी आपकी जो प्रिस्क्राइब जो भी डोजेस है उनको आपको रेगुलरली करना है। ऐसा नहीं करना है कि एक दिन आपने किया, दूसरे दिन छोड़ दिया, तीसरे दिन किया, ऐसा मत करिएगा। आप कंप्लीट इसके डोजेज लीजिए, ओरली भी लीजिए और वजाइनली भी लीजिए, तो आपकी जो UTI की प्रॉब्लम है या फिर जो आपकी प्रेगनेंसी में कुछ छोटे मोटे प्रॉब्लम है या जो मैंने प्रोजेस्ट्रॉन वाली बात की, उस सब में आपको ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। आप अपने डॉक्टर्स द्वारा दिए गए जितने भी प्रिस्क्राइब मेडिसिन है उसको आपको टाइम ले लेना चाहिए। और बस इस वीडियो को एंड करते हैं। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। साथ ही साथ इस चैनल को, मेरे चैनल को ज़रूर अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और शेयर करिए, साथ ही साथ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। Thank you so much for watching twins my world care.